असलाम अलेकूम मायोट्वी फैमली कैसे हैं आप सब आज में आपके साथ बहुत ही बढ़िया रेसेपी शेयर करने जा रही हूं जो की गुलत्थी की खीर वाली रेसेपी है यह गुलत्थी को बिल्कुल टक कर दे सकती है देखिए हमने इसमें यह छोटे वाले स्ट्रॉबरी भी एट किये हैं और सिल्वर वाल्क्र से हमने इसको कानिश किया है और थोड़े से ड्राइफ फ्रूट से आप इसे एक बार जरूर ट्राइए करें 2 लिटर हमने दूद्र Ż 1 फूल कृम लिया है यह इसे आप और उनर लिए अब इसको इसको आने देते तक है इधर हमने ईह 500 गाम चाव लिए हैं यह खीर के चावल ह्यायः यह मोटे चावल आते हैं क्हीर के आप किसी भी किराने की दुकान पर कह सकते हैं कि हमें खीर के चावल चाहिए तो वह आसानी से आपको दे देगा यह हमने 1500 ग्राम लिये हैं और इसे सोक कर रख दिया अब इसे एक मिक्सर जार में डालकर हम इसको पीस लेते हैं 200 ग्राम मावा जाएगा इसमें थोड़े से ड्रायफ फूट जाएंगे काजू बदाम ड्रायफ रूट में सिर्फ हमने काजू बदाम ही लिया हैं जिसको हमने अलग रख है हम इसको भी इस्तेमाल करेंगे खीर में यह शूगर लिये हमने 1500 ग्राम लिये जब तक दूद इसको मिक्स करते हैं और इसमें चावल एड करते हैं जब तक बॉइल नहीं आता जब तक इसको हमें चलाते रहना है इस ताइम आप फ्लेम को फुल रखें अब इसमें बॉइलाना स्टार्ट हो चुका है इसमें फुल बॉइल लेते हैं और फ्लेम को बिल्कुल सिलो कर देते हैं कि और इसको पांसे दस मिनट हमें सिलो आज पर ही पकाना है कि अब इसको चलाने की जरूरत नहीं है आपको आप एसी ही वाई लाने दें और बीच बीच में चलाते रहें कि देखिए पांस से चे मिनट हो चुके हैं इसको अच्छी तरह पकते हुए अब इसमें हम यह शूगर एट कर देते हैं शूगर हम इसमें कम ही एट करेंगे क्योंकि हमने जो छोटी वाली स्ट्रॉबरी ली है रजगुलियां उसमें भी मीठा है अब इसको मिक्स करते हैं और एक दो मिनट और बॉइल होने देते हैं शूगर को अच्छे से मिक्स कर लें इसमें और फिर से बॉइल आने दे शूगर डाल कर यह थोड़ा लिक्विडी हो जाता है इसलिए हमें एक से दो मिनट और पकाना है इसे फिर इसमें हम मावा एट करेंगे थोड़े से ये सॉप्ट हो जाएंगे थोड़े से ड्राइफ रूट हम इसमें ही डालते हैं इसमें थोड़े से मोटे मोटे ही ड्राइफ रूट एड़ किये जाते हैं जो कि बहुत अच्छे लगते हैं खाने में अब दो मिनट हो चुका है इसे पकते हुए अब इसमें हम फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देते हैं और इसमें ये मावा एड़ करते हैं कि है कि इस तरह से कीजिए आप मावा छे से मेल्ट हो जाएगा इसमें इसको ज्यादा पकानी की जरूवत नहीं हो ती है क्योंकि चावल भी हमारे सोग थे और इसमें पक चुके हैं और हमने पीस के साबु चावल डलता है उसको ज्यादा पकानी की ज़रूवत हुए जब तक की वो गल ना जाए ये पीसे वे चावल है असानी से गल जाएंगे देखिए हमने मावा इसलिए मोटा मोटा डाला है कि इसके ये मोटे मोटे से चंक्स रह सकें बिल्कुल ये गुलत्थी की तरह हो जाए वैसे तो शीर में पीस के चावल डलते हैं लेकिन आप इस तरीके से एक बार खीर बना कर देगे बहुत ही टेस्टी बनेगी बिल्कुल उलत्थी का टेस्ट देगी बस इसमें एक बॉयल आ जाए हम गैस को बन कर देंगे और इसको ठंड़ा होने देंगे फिर इसे सर्प करकर दिखाते हैं आपको और इस ट्रॉबडी जो है वो भी हम ठंड़े होने के बाद ही इसमें एट करेंगे उसको हमने फ्रेजर में डाल दिया है बस इसमें बॉइल आ गया है कि लेम को हमने बंद कर दिया है इसको ठंडा होने के निए रख देते हैं जब तक ये रूम टेमप्रेचर आता है ये हमारी खीर रूम टेमप्रेचर आ चुकी है इसमें ये स्टॉबरी एड़ करते हैं पर इसमें एड़ कर देंगे इस सारी स्टॉबरीयां हमने इसमें एड़ कर दी है ये थोड़े से मुनट से इसको हम ओपर से गानिश करेंगे इसमें आप मोटे-मोटे ही ड्राइब फूर्ट्स दा लें और ये सिल्वर फॉइल से हम इसको गानिश करेंगे सिल्वर फॉइल से हम इसको गानिश करेंगे ये रहा फाइनल लुक हमारे खीर का आप इसे एक बाज जरूर ट्राइ करें बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनती है बिल्कुल गुलत्थी के टेस्ट वाली अगर आपको ये रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक शेर सबस्क्राइब करें अला हाफीज